हलो दोस्तों मैं हूँ प्रिंस और आप देख रहे हैं नॉलेज एवरिवियर दोस्तों आम तोर पर हर कोई जानता है कि चाहे नदी हो या तालाब हो या समंदर हर किसी का अपना एक किनारा होता है लेकिन अजूबा से भरी इस दुनिया में एक सागर ऐसा भी है जिसका कोई किनारा नहीं है जी हाँ दोस्तों आज हम अट्लांटिक महा सागर में समाया हुआ सारगाशो सागर की बात करेंगे दोस्तो यह दुनिया का एक मात्र ऐशा सागर है जिसका कोई किनारा नहीं है भागोलिक मांचित्र के नुसार इस सागर का अथा जल भंडा कहीं भी जमीन को नहीं छूता है जह सागर गुत्री अटलांटिक महाशागर में 20 डिगरी से 40 डिगरी उस्तिरी अच्षांक और 35 डिगरी से 75 डिगरी पस्चमी देशांतरों के बीच इस्थित्सान यंश्थिर जल का छेत्र है सरगशो शागर अट्लांटिक महाशागर के गल्फ इस्ट्रीम के पस्चिम और कैनेडी करेंट के पूर मेर्षित है सरगशो शागर का छेत्रफल 11,000 वर्ग किलो मीटर है यहाँ पर अट्लांटिक महाशागर की शर्वादिक हारापन और शर्वादिक पार्सिक तापांतर पाया जाता है अगर आप वहाँ जाने की सोच रहा हैं तो हम आपको बता दें कि शर्वशो दीप पर जाना खत्रे से खाली नहीं है क्योंकि यह सागर रहस समय बर्मुरा ट्राइंगल के बिलकुल नजदीख ही है दोस्तो बर्मुरा ट्राइंगल वहत्रिगूरी छेतर है जहां से जहाज हवाई जहाज आदिगायब हो जाते हैं और ये किस तरह से लापता हो जाते हैं यह भी आज रहस्य का विशय बना हुआ है सारगशो शागर की एक और खासियत यहा है कि यहां जमीन नहीं होने के बावजूद यहां बड़ी मात्रा में सारगशो नामप घास पाई जाती है जो जरविहीन घास होती है इस घास को पुर्तगाली भाषा में सारगशन कहा जाता है जिसके कारड इसका नम सारगशो पड़ा इस घास को सागर की शता पर तैरते हुए देखा जा सकता है दोस्तो सारगशो शागर यहां के जलीव जीवों के लिए एक खाद संपदा है जिसके अलावा इस घास के सहारे बहुत से जीव अपनी रच्छा करते हैं सारगशो शागर में कई तरह की मचली केकडे कच्छुआ अपना घर बनाकर रहते हैं दोस्तो इस सारगर के बारे में एक आश्चर बात यहाँ है कि अटलांटिक महासारगर में फिशत ठंड के बावजूद इस सारगर का पानी हमेशा गर्म रहता है दोस्तो इस जी के कारण इस सारगर को महासारी मुरस्थल भी खा जाता है दोस्तो अगर आपको मेरे द्वारा दीगे जनकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो नौलेच एवरिवर को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की हल्डी अपडेट आपको सबसे पहले मिले इसी सब्दों के साथ दोस्तो अब मैं आपसे विज़ा लूँगा तब तक के लिए बाय टेक क्यार जैहिन